नमस्कार, मैं हूं रौनक, Run Tantra देख रहे हैं आप। क्या हालचाल। देखिए, कानपुर ना बड़ा विचित्र शहर है। यहां पर स्टेडियम में लोगों को बंदर से बचाने के लिए लंगूर रखे जाते हैं। लोगों को विराट कोहली देखने से ज्यादा उस पान मसाला वाले भाई को देखने में इंटरेस्ट है जो कि पिछली बार वायरल हो गया था। यहां जब मैच नहीं होता तो लोगों को दिक्कत होती है कि मैच नहीं हो रहा। जब मैच हो गया तो लोगों ने कहा कि यार इंतजाम नहीं था। अब दोबारा यहां पर कभी मैच नहीं होगा और यह सच बात है। हो सकता है कि कानपुर का ऐतिहासिक ग्रीन पार्क स्टेडियम अब कभी दोबारा इंटरनेशनल मैच होस्ट न कर पाए, कम से कम टेस्ट क्रिकेट तो बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। लेकिन यह बात सच है और इंडिया बांग्लादेश के बीच ये टेस्ट मैच कानपुर के इतिहास का आखिरी टेस्ट मैच है, तो फिर भैया ये गम बहुत कम है। क्या कहते हो कानपुर वालों? कमेंट बॉक्स में अपनी ओपिनियन बताना, क्योंकि इस टेस्ट मैच के बाद अब लोग इंडियन टीम को फाइनली अस्सी के दशक की वेस्ट इंडीज और दो हज़ार के दशक की ऑस्ट्रेलिया से कंपेयर करने लगे। क्या आपको भी ऐसा लगता है कि फाइनली अब टीम इंडिया ऐसी टीम बन चुकी है जिससे पूरी दुनिया खौफ खाएगी? देखो, सीधी बात है, टेस्ट क्रिकेट का रूल यह कहता है कि पंद्रह सेशन में यानी पांच दिन में आपको जीत हासिल करनी है। पहले की टीमों से तो यह भी नहीं होता था, लेकिन जैसे जैसे क्रिकेट में टीमें एग्रेसिव हुई, टेस्ट क्रिकेट में रिजल्ट आने शुरू हो गए। लेकिन इंडिया के पास Kanpur Test मैच में रिजल्ट हासिल करने के लिए पंद्रह नहीं बल्कि सिर्फ सात सेशन थे और टीम इंडिया ने क्या किया, सिर्फ साढ़े पांच सेशन में जीत हासिल कर ली। जिसने यह मैच नहीं देखा होगा, अगर आप उसको यह बता दें कि दो दिन में टीम इंडिया ने टेस्ट मैच का रिजल्ट निकाल लिया तो वो आपको पागल समझेगा, लेकिन असल में तो पागल वो है जिसने टेस्ट मैच नहीं देखा। इंडियन टीम को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में क्वालिफाई करने के लिए दस टेस्ट मैचों में पांच में जीत हासिल करनी थी, जिसमें से पांच बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के साथ मैचेस थे। टीम मीटिंग में यह फैसला हुआ होगा कि अगर हम घर वाले पांच जीत लें तो ऑस्ट्रेलिया में हमारे ऊपर कम से कम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में क्वालिफाई करने का प्रेशर नहीं होगा। बारिश ने इस प्लान को बिल्कुल वैसा ही बना दिया था जैसा कॉलेज वालों का गोवा जाने का प्लान होता है, लेकिन टीम इंडिया ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। अब देखो, कंट्रीब्यूशन सबका है। Man of the match Yashasvi Jaiswal बने, जाहिर सी बात है दोनों इनिंग में उन्होंने हाफ सेंचुरी लगाई। बहुत दिन बाद कोहली भी स्वदेशी धरती पर रन बनाने में कामयाब रहे। बुमराह के बारे में तो बोलना छोड़ दिया हमने, बाबा रॉकस्टार आदमी। अश्विन भी प्लेयर ऑफ द सीरीज बन गए। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि Kanpur Test का असली हीरो कौन है तो मैं कहूंगा rohit sharma। आप कहोगे rohit sharma तो रन नहीं बना पाए, लेकिन असल में इंपैक्ट उन्होंने ही डाला है ब्रो। ये जो इंटेंट का इंजेक्शन उन्होंने टीम में लगाया ना, ये फल उसी से मिला है। rohit sharma ने जो पहले दो गेंद पर दो छक्के लगाए, उसी ने पारी की टोन को सेट कर दिया। और ये काम रोहित पिछले साल वनडे वर्ल्ड कप से करते आ रहे हैं। उन्होंने सेल्फिश क्रिकेट खेलना बिल्कुल छोड़ दिया है और अपने रन न बनाकर टीम का फायदा देख रहे हैं। और जब कप्तान इस तरह का एग्जाम्पल सेट करता है तब कानपुर जैसे करिश्मा देखने को मिलता है। आपको भी लगता है कि Kanpur Test के असली हीरो रोहित हैं? अगर हाँ तो कॉमेंट करके बताना और यह भी बताना कि कानपुर में हमारी जीत का असली हीरो आपके हिसाब से कौन रहा अगर रोहित नहीं है तो। हम आपसे मिलेंगे कल एक और अमेजिंग वीडियो के साथ। जरा india vs bangladesh की टी ट्वेंटी टीम पर भी डिस्कस करेंगे, क्योंकि Kanpur Test के चक्कर में कोई बात ही नहीं हो पाई है। लेकिन हाँ, बवाल वहां भी हो रहा है। जी हाँ, चैनल Subscribe करके जाइएगा, Facebook पे देख रहे हैं तो पेज को जरूर लाइक करिएगा। Thank you for watching. कल मिलते हैं। जय हिंद।
Run Tantra.